नमस्कार, मैं स्मृति ठाकुर और आप सब देख रहे हैं HPINESS INDIA. gujrat से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। वहाँ पे 3000 किलो ड्रग्स पकड़े गए हैं और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ये ड्रग्स 9 से दस हज़ार करोड़ रुपए की है। ये पूरा मामला क्या है, इसी विषय पे चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है कृष्ण सैनी जी। नमस्कार सर, स्वागत है आपका।
नमस्कार, फिर से स्वागत है सभी को, मेरा प्रणाम, जय हिंद।
जैसे कि gujrat में अभी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि वहाँ पे 3000 किलो ड्रग्स पकड़ा गया है। ये पूरा मामला क्या है और इस ड्रग्स में कौन शामिल है और किसके यहाँ पे ये ड्रग्स पकड़ा गया है?
देखिए, बहुत बड़ी खबर है और इसको इस तरीके से लेना चाहिए कि ड्रग्स की एक साथ इतनी बड़ी खेप पकड़े जाना कि बहुत बड़ा मामला है। तीन हज़ार किलो का मतलब है कि लगभग आपने बताया दस हज़ार के करोड़ के आसपास का, तो बहुत बड़ा मामला है। हालाँकि इसको इसको उस तर्ज पे नहीं दिखाया जा रहा, ना लिया जा रहा है जिस तर्ज पे अगर कहीं पे किसी, जैसे लास्ट में चल रहा था, किसी के पास अगर मान लो एक ग्राम भी पकड़ी जाती थी तो मीडिया इस तरीके से दिखा, जहाँ उनको सूट होती है खबर उस हिसाब से उसको प्लान करते हैं। एक ग्राम किसी के पास पकड़ी गई, जैसे लास्ट में किसी के खिलाफ कैंपेन चलाया गया, फिर जो ये बॉलीवुड से रिलेटेड कुछ हस्तियाँ थी, तो उसको उन्होंने दस दस दिन चलाया कि उसके पास एक एक ग्राम पकड़ी गई है ड्रग्स, ओहो इतना बड़ा मामला। आज तीन हज़ार किलो ड्रग्स पकड़ी गई है और उसकी कोई खबर भी नहीं है, क्योंकि इसका सीधा सीधा जुड़ाव अभी जो खबर आ रही है, जो पता चल रहा है वो बता रहे हैं कि adani पोर्ट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो जहाँ बंदरगाह जहाँ पोर्ट से बरामद हुई है वो adani ग्रुप का है।
जी जी।
तो इस अब पता नहीं उस वजह से इस खबर को दबाया जा रहा है या इसके पीछे की क्या वजह है, पर पूरी जांच होनी चाहिए। और पुलिस की तरफ से दो लोगों को भी हिरासत में लिया गया है और अभी कोई बयान या ऐसी कुछ बात सामने नहीं आई है कि इसमें कौन-कौन शामिल है, कहाँ से आई है। हालाँकि तालिबानी बताई जा रही है, जो ड्रग्स है वो तालिबानी बताई जा रही है, तो वहाँ से यहाँ तक आना,
लेकिन तालिबान अभी अफ़गानिस्तान पे कुछ ही समय पहले कब्जा किया था, तो ये तालिबान जो भारत में ड्रग्स है वो कैसे सप्लाई कर रहा है?
ये तो बहुत बड़ी नाकामी है ना हमारी कि भाई ये हमारी जो इंटेलिजेंसी है या पुलिस फोर्स है या जो भी इस तरीके की रोकथाम है या एंटी नारकोटिक ब्यूरो है, तो इनकी एक तरीके की नाकामी है कि इस तरीके से इतनी ड्रग्स पकड़े जाना और वो आई कैसे और वहाँ तक कैसे पहुँची। तो ये तो बहुत बड़ी बात है कि इसको वहीं बाहर की बाहर ही क्यों नहीं रोका गया। चलो फिर भी अब पता नहीं ये तो इतनी पकड़ी गई है, इससे ज़्यादा थी, कितने लोगों पे पहुँच गई, कितने लोगों को बर्बाद कर दिया इस ड्रग्स ने। तो ये देखने वाला विषय हालाँकि बहुत गंभीर विषय है। मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जनता से भी और हमारी फोर्स से भी कि किसी प्रकार के सत्ता के दबाव में या सत्ता के किसी भी पार्टी के सत्ता के दबाव में ना आके इस चीज़ों को तो अपने जो ये जाँच एजेंसियाँ है या फोर्सेस है, ये अपने स्वाभिमान मान के, अपने देश की रक्षा मान के ऐसी चीज़ों को पकड़ा जाए और कोई भी इसमें इन्वॉल्व हो तो उसको तुरंत पकड़ कर कड़ी से कड़ी कार्रवाई जाए, क्योंकि ये देश के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। ड्रग्स जो लेते हैं, ड्रग्स वो हमारे भारतवासी को ही प्रोवाइड की जाती है और खासकर युवा वर्ग को, तो जिससे उनका भविष्य खराब होता है। नशे की लत में जाते हैं, नशे की लत पड़ने के बाद जो हाल उनका होता है वो जग जाहिर है। तो इस तरीके की चीज़ों को हमारा देश वासियों को भी, देश की फोर्सों को भी और इन सभी इंटेलिजेंस ब्यूरो को और जो भी इस चीज़ को इन डील करते हैं, उन सभी से मेरा आग्रह है कि ऐसी चीज़ों को सत्ता से अलग होके अपना खुद का स्वाभिमान से, खुद के अपने आत्मनिर्भरता से ऐसी चीज़ों को पकड़ा जाए और देश में फैलने से बचाया जाए।
जैसे कि आप एक तरफ ये बात सामने आ रही है कि नारकोटिक्स इसमें नाकाम है, जो ड्रग्स आ रहे इंडिया में आए कैसे, तो दूसरी तरफ देखा जा रहा है कि तीन हज़ार किलो ड्रग्स जो पकड़े गए हैं वो एक तरफ से तो बड़ा कामयाबी भी हाथ लगा है, जिससे बहुत से युवाओं की जान बच सकती है। इस पे मतलब क्या आगे?
हाँ, बिल्कुल ठीक बात है। जितना ये इतना पकड़ा गया, अगर ये इतनी ही है तो ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि वो किसी के आम युवाओं के पास पहुँचने से पहले पकड़ ली गई। तो मैं, पर मेरा अनुमान, मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि तीन हज़ार किलो तो पकड़ी गई है। अगर इस जो क्या पता इससे बहुत ज़्यादा हो, तीस हज़ार किलो हो, तीन लाख किलो हो, जो बहल गई हो, तो ऐसा अगर ना होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा है। तो अगर इतनी आई है तो हो सकता है कुछ और भी ना हो, तो उसको तुरंत कड़ी जांच करके ऐसे जो जो इसके में इन्वॉल्व है उन सबको पकड़ा जाना चाहिए और तुरंत अगर जहाँ तक पहुँची है उनको भी इसमें शामिल करके जो नए बच्चे हैं अगर जो इसमें इन्वॉल्व है तो उनकी एक काउंसलिंग करा के उनको ठीक रास्ते पर लाने का प्रयास करना चाहिए। तो मेरा यह प्रयास है और इसको प्रमुखता से उठाना चाहिए। हमारे मीडिया बंधु से भी मेरा आग्रह है कि इतनी बड़ी खबर को आप दबा के बैठ गए, हजम कर गए, तो आपको भी इसको उठाना चाहिए, जनता को जागरूक करना चाहिए और कोई भी चाहे बड़ा नाम इसमें इन्वॉल्व है तो उसको भी सज़ा दिलाने का उतना ही प्रयास करना चाहिए। जैसे कि आपने पिछली बार एक ग्राम, एक ग्राम से पाँच ग्राम, दस ग्राम जिसके पास बरामद हुई, उतना प्रयास किया।
जैसे कि अभी गौतम अडानी पे यह आरोप लगा, यह आरोप साबित नहीं हुआ है।
नहीं, आरोप तो अभी किसी पे भी नहीं लगा है, उनके वहाँ से बरामद हुई है, वो तो इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा कि कौन इन्वॉल्व है कौन नहीं इन्वॉल्व है, या कोई रख के चला गया वहाँ पे, या उनके वहाँ पे काम करने वाले वो मतलब बिना बताए वहाँ कोई काम कर रहे थे। अभी किसी पे आरोप नहीं लगा रहा है, ना हम लगा रहे हैं ना कोई भी लगा रहा है। ऐसे आरोप लगाओ तो जाँच का विषय, जाँच में पता चलेगा।
जैसे कि जो खबर आई है उसमें ये पता चला है कि जो ड्रग्स है adani पोर्ट के पास पाई गई है। इस पे आगे क्या कार्रवाई हो रही है, इन सब चीज़ों की जानकारी हम देंगे और इस पे पुलिस का क्या रोल है और प्रशासन क्या कर रही है, ये सारी जानकारियों को जानने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। HPNS INDIA पे हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।